हेलो एजी पीजी स्मार्ट ओनर तो जैसे कि आपको पता है कि एजी पीजी एप का 2.0 लांच हो चुका है तो एजी पीजी 2.0 के अंदर एक नए फीचर के बारे में मैं आज आपको बताने वाला हूँ अलिये शुरू करते हैं पीजी में नए बच्चों को कैसे आड़ करना है यह मैं आज आपको बताऊंगा तो जैसी आप अपने एप को खोलते हैं उसके आप नीचे स्क्रोल डाउन करते हैं तो आपके पास एक पीपल सेग्मेंट आता है पीपल सेग्मेंट में जो पहला बटन है वो न्यू टेनेंट को है जैसे आप नीचिसे को सकते हैं तो यहाँ से आप awareness को आड़ कर सकते हैं जो और आपके बास आजाएगा अगर आप चाहते हैं증 चले जाए तो लिंग पर यहां से आप मुबाइल नमर डाले 살 को स्कूछ से WhatsApp मैं से direct कर सकते हैं लेकिन अब आपको चाहिए कि आपको खुद add करना है तो add करने के लिए भी तीन option है आप phone contact को add कर सकते हैं new tenant को अलग से add कर सकते हैं या फिर bulk upload बुलक upload अभी है नहीं coming soon है तो आ जाएगा कुछ अगर आप add from phone contact करते हैं तो आपके पास name और जो उसका number है वो directly automatically इसमें आ जाएगा अपने आपके phone number से और अगर आप new tenant पे क्लिक करते हैं तो आपको सब कुछ manually भरना है जैसे कि माल लीजे मैं एक tenant को add करता हूं जिसका नाम testing है और उसका phone number कुछ इस type से है मैं उसका room choose करता हूं अभी मैंने third floor add किया था तो 304 मैं उसका room add करता हूं date of joining date of joining अगर मैं उसके आज की रखूँगा तो वो new tenant में add होगा अगर मैं उसकी future की रखूँगा तो वो हमारी मेरी booking में add हो जाएगा तो मालीजे मैं आज की रखता हूं और rent में इसमें डालता हूं normally होता क्या है कि बच्चा जो होता है वो जब room book कराता है तो कुछ advance payment करता है तो अगर उसमें सब कुछ दे दिया है सारा rent और security दे दिया है तो आप no dues कर सकते हैं पीपल में जाके आप अपने tenants में देख सकते हैं आपका जैसे tenant खुलेगा तो वहाँ पर testing 304 में add हो चुके हैं जिसको आप call, whatsapp और app पे अनवेड भी कर सकते हैं इनके dues यहाँ से add कर सकते हैं